नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ Dhananjay. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। दुनिया की one of the leading company Microsoft, जो कि हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट आईटी इंडस्ट्री को रूल करती है, इसी कंपनी में 19 जुलाई को कुछ टेक्निकल दिक्कत के कारण Microsoft के जो अलग-अलग सर्विसेज होते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं। शुरुआत के कुछ घंटों में तो ये समझ में नहीं आता है कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे ये मालूम पड़ जाता है कि ये एक ग्लोबल आउटेज है और ये जो टेक्निकल दिक्कत है ये Microsoft के तरफ से ही है। इसी बीच हमें ये रियलाइज होता है कि क्या एविएशन इंडस्ट्री या बैंकिंग सेक्टर मानो कि पूरी दुनिया थम सी गई है। यहां से हमें एक चीज मालूम पड़ता है कि Microsoft एक कितना बड़ा सर्विस प्रोवाइडर है। साथ में हमें यह भी समझ में आ जाना चाहिए कि आज के डेट में वही देश रूल करेगा जिसके पास मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी रहेंगे। इसी बीच चाइना और रशिया के द्वारा ये क्लेम किया जाता है कि इस पूरे ग्लोबल आउटेज का उनके ऊपर बहुत ही मिनिमम असर पड़ा, क्योंकि इस पूरे ग्लोबल आउटेज को दो दिन या उससे अधिक हो गया, इसलिए हम जाने हैं कि एग्जैक्टली हमारे पास और क्या इंफॉर्मेशन है इस ग्लोबल आउटेज के रिगार्डिंग। वैसे तो मैं ये मान के चलता हूं कि Microsoft क्या है और इसके क्या अलग-अलग सर्विसेज हैं, इसके बारे में तकरीबन सभी पढ़े लिखे लोगों को पता है, लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि जैसे नॉर्मली हम अपने इंडिविजुअल कैपेसिटी में जीमेल का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही Microsoft के जो सर्विसेज होते हैं ये प्राइमरीली आपके ऑर्गेनाइजेशंस या इंस्टीट्यूशंस यूज करते हैं, यानी कि एक बहुत बड़े पैमाने पे Microsoft अपने सर्विसेज को बड़े-बड़े कंपनीज को बेचता है। हम एक बहुत ही फेमस सुनते आए हैं एक्सेल, तो एक्सेल जो ये प्रोडक्ट है ये Microsoft का ही है, और जैसे कि जीमेल हम कहते हैं गूगल का मेल को, वैसे ही Microsoft का जो मेल है उसको हम कहते हैं आउटलुक, और साथ में जो Windows है वो भी Microsoft का ही प्रोडक्ट है। अब Windows क्या है, तो नॉर्मली अगर इसको हम बहुत ही लेमैन टर्म में समझना चाहें Windows को, तो ये एक प्लेटफॉर्म है जो हमें एक्सेस देता है अलग-अलग सॉफ्टवेयर को यूज करने का। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये मान लें कि ये एक रेलवे स्टेशन है, तो यहाँ पे अलग-अलग गाड़ियां आती है, रुकती है और अपने हिसाब से हम ट्रेन का इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ एग्जैक्टली यही है Windows, जहाँ पे हम ब्राउजिंग इस्तेमाल करते हैं या सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। तो सपोज दैट अगर किसी भी कारण से अगर इस प्लेटफॉर्म पे अगर मेंटेनेंस वर्क चलेगा तो यहाँ पे किसी भी तरीके का जो ट्रेन है वो नहीं आएगी। तो एग्जैक्टली Microsoft के जो Windows है वहां पे भी यही इशू हुआ कि जो Windows है वो काम करना ही बंद कर दिया। तो जब Windows ही काम करना बंद कर दिया तो आप किसी भी तरीके का उसके ऊपर सॉफ्टवेयर रन नहीं कर सकते। ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीके से मैंने कोशिश किया है समझाने का। और उसके बाद Microsoft का एक बहुत ही बड़ा रोल है, या कह सकते हैं कि इसका एक बहुत ही बड़ा मार्केट कैप्चर है cloudcomputing में। cloudcomputing क्या होता है, तो नॉर्मली अगर हम स्मार्टफोन परचेस करते हैं तो हमें फोन में गूगल की तरफ से गूगल ड्राइव दिया जाता है, तो वहां पे कुछ स्पेस रहते हैं जिस स्पेस का यूज करके वहां पे हम डॉक्यूमेंट्स वगैरह या वीडियोस वगैरह या फोटोज वगैरह हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर किसी भी कारण से वो दिया गया स्पेस अगर भर जाता है तो गूगल हमें बार-बार नोटिफिकेशन भेजता है और कहता है कि आपको और भी स्पेस लेने पड़ेंगे और उसके लिए आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। तो कहने का मतलब है कि जो हमारे फोटोज वीडियोज रहते हैं उसको हम स्टोर करते हैं गूगल के पास में, क्योंकि हम उसके सर्विसेज को यूज कर रहे हैं तो इसीलिए उसको हम पे करते हैं। तो एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही लमसम प्रोवाइड करता है Microsoft भी अपने क्लाइंट्स को। एक बात का हमें ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है कि जब भी इतना बड़ा ग्लोबल आउटेज होता है किसी भी इंडस्ट्री में, तो वो क्यों होता है उसके बारे में बहुत ज़्यादा एक्यूरेट इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में नहीं रखा जाता है। एक बहुत ही लमसम तरीके से उस ग्लोबल आउटेज के बारे में बताया जाता है। कोई भी कंपनी इतना बेवकूफ़ नहीं है कि वो अपने इंटरनल इंफॉर्मेशन को पब्लिक डोमेन में रखे। और उसके बाद नॉर्मली जैसे कि ऑलमोस्ट सभी पीसी और लैपटॉप में हम एंटीवायरस का यूज़ करते हैं, वैसे ही जो बड़े-बड़े कंपनीज है वो भी एंटीवायरस का यूज़ करते हैं, या इनफैक्ट हम कह लें कि वो cybersecurity फर्म को हायर करते हैं और उनके कंपनी का जो भी इंटरनल इंफॉर्मेशन होता है या स्टोरेज होता है या उनका जो सर्वर होता है उसको वो प्रोटेक्ट करते हैं, वो सारे cybersecurity कंपनी जो होते हैं वो। तो वैसे ही जो Microsoft जिससे अपने cybersecurity को लेता है उसका नाम है CrowdStrike, कि CrowdStrike कंपनी का नाम है और इसका जो cybersecurity प्रोडक्ट है उसका नाम है Falcon. तो इनके द्वारा ये कहा गया है कि वो उस Falcon में कुछ अपडेट करते हैं और उस अपडेट के कारण क्या होता है कि कुछ दिक्कत होता है जिसके कारण Microsoft पे असर पड़ता है और खास करके उसका जो Windows है वो काम करना बंद कर देता है। एग्जैक्टली दो से तीन लाइन का इस्तेमाल करके CrowdStrike और Microsoft के तरफ से एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही स्टेटमेंट दिया गया है। साथ में हमें एक बात की जानकारी और भी रखनी जरूरी है कि ये जो CrowdStrike है ये यूएस बेस्ड कंपनी है और ये इतनी बड़ी कंपनी है कि ऑलमोस्ट दुनिया के सभी देशों में जो बड़ी-बड़े कंपनीज हैं वो CrowdStrike के जो सर्विसेज है यानी कि जो इनका cybersecurity है उसको परचेज करते हैं। और साथ में ऑलमोस्ट दुनिया के जो सभी बड़े-बड़े कंपनीज है वो Microsoft के प्रोडक्ट्स को यूज करते हैं। तो अगर Microsoft को सर्विस दे रहा है CrowdStrike और किसी भी तरीके से अगर CrowdStrike के कारण अगर Microsoft इंपैक्ट होता है और Microsoft के कारण बहुत सारे कंपनीज जो है वो अटैच्ड है, तो कहने का मतलब है कि अगर किसी एक जगह पे इंपैक्ट पड़ता है तो वो एक ग्लोबल इंपैक्ट बन जाता है। एग्जैक्टली कुछ यही देखने को मिला Microsoft के इस ग्लोबल आउटेज में भी। अगर हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें कि CrowdStrike कितनी बड़ी कंपनी है, तो आप ये मान के चलिए कि दुनिया के जो 500 बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो ऑलमोस्ट सभी कंपनीज CrowdStrike से उन, इनके cybersecurity सर्विस को लेते हैं। और उसके बाद क्योंकि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है वो CrowdStrike से इनके सर्विसेज को लेते हैं, तो इसलिए CrowdStrike को एक बहुत ही स्पेशल एक्सेस मिलता है इन सभी कंपनीज के सॉफ्टवेयर या इनके सर्वर को इस्तेमाल करने के लिए। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि अगर कोई भी यूएस बेस्ड कंपनी दुनिया भर के अगर तमाम देशों को अगर अपने सर्विसेज दे रहे हैं तो शायद ये पॉसिबिलिटी बनता है कि किसी टाइम पे CrowdStrike किसी भी तरीके का जो एक डेटा है उसको अपने पास कलेक्ट करे और यूएस गवर्नमेंट को वो पास करे। और इस चीज से हम बिल्कुल भी इनकार नहीं कर सकते हैं क्योंकि भारत भी एक बहुत ही बड़ा कंज्यूमर देश है और यहाँ पे हम Microsoft के अलग-अलग सर्विसेज को यूज करते हैं, तो इसीलिए अगर Microsoft में कहीं से कोई दिक्कत होगा तो उसका जो असर है वो भारत में भी पड़ेगा और जो कि हमें देखने को मिला। इसका जो बहुत बड़ा इंपैक्ट है वो हमें देखने को मिला एविएशन इंडस्ट्री के ऊपर, बैंकिंग सेक्टर के ऊपर, जो स्टॉक मार्केट्स होते हैं वहां पे भी हमें देखने को मिला। इसी बीच चाइना और रशिया ये क्लेम करते हैं कि इस ग्लोबल आउटेज का उनके ऊपर कोई खास असर नहीं पड़ा। उसके पीछे का जो एक बहुत ही प्राइम रीजन है वो ये है कि जिस तरीके से रशिया और चाइना के ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज़ का एक दबाव है, प्रेशर है, तो कहीं ना कहीं उनको ये रियलाइज़ होना शुरू हो गया कि इस टाइप के सर्विसेज को उनको भी अपने देश में बिल्ड करना ज़रूरी है। तो यहाँ से भी हमें समझ में आना चाहिए कि क्या हमें बस सर्विस यूज़र बनना है कि हमें सर्विस प्रोवाइडर बनना है। वैसे लोग जो हमारे बीच रेगुलर अखबार पढ़ते हैं उनको तो ये बात पता है कि आज के डेट में आपके पास जितना अधिक डेटा रहेगा आपके दुश्मन देश का या इनफैक्ट किसी भी देश का, आपको उतना ही एडवांटेज मिलेगा। क्योंकि CrowdStrike एक यूएस बेस्ड कंपनी है, इसलिए ये कहना कि CrowdStrike यूएस गवर्नमेंट के इशारे पे काम नहीं करते हैं, ये चीज़ भी गलत रहेगा। जब भी कोई कंपनी इतना बड़ा बनता है तो वो कंपनी जिस देश का लोकल होता है, बिना उस देश के सरकार के सपोर्ट के बिना वो कंपनी कभी भी इतना ऊपर नहीं बढ़ सकता है। और ये बात समझाने की जरूरत नहीं है कि अगर कोई आपको सपोर्ट करता है तो उसके पीछे उसका भी कुछ अपना एक इंटरेस्ट होता है। जहां तक बात किया जाए CrowdStrike के बारे में, तो इसके बारे में कहा जाता है कि ऐसे मल्टीपल रिपोर्ट्स है जहां पे ये कंफर्म तरीके से मालूम पड़ा है कि CrowdStrike की यूएस गवर्नमेंट के हिसाब से काम करते हैं। और ये भी देखने को मिला है कि CrowdStrike अलग-अलग देशों का, खास करके वैसे देशों का सर्वर को हैक किया है या हैक करने का कोशिश किया है जिनसे यूएस के संबंध अच्छे नहीं हैं। नॉर्मली हम सभी के लैपटॉप या कंप्यूटर में एंटीवायरस होता है, लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि उस डेटा का मिसयूज नहीं हो रहा? तो हम नहीं कह सकते। अगर हम किसी का भी सर्विसेज को यूज करते हैं तो इंडिविजुअल कैपेसिटी में ये कह पाना बेहद मुश्किल है कि हमारा डेटा का इस्तेमाल किस तरीके से किया जा रहा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसका रोल बहुत ही बड़ा है। अब यहाँ पे जो डिसाइड करेंगे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेंगे, खास करके हमारे जो आईटी मिनिस्ट्री है वो करेंगे कि वो किस तरीके से अपने देश का डेटा को प्रोटेक्ट करते हैं और स्टोर करते हैं। लगभग कुछ 80% से भी अधिक यूएस में जो गवर्नमेंट बॉडीज है वो CrowdStrike के सर्विस को इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमारे पास बहुत ही सफिशिएंट डेटा है या इंफॉर्मेशन है जिसको पढ़ के हम ये कह सकते हैं कि CrowdStrike यूएस गवर्नमेंट के बिहाफ पे काम करते हैं और ये किसी भी टाइम पे यूएस गवर्नमेंट के इशारे पे काम करने को तैयार हो जाएंगे। साल 2016 में विकीलीक्स के द्वारा मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स को रिलीज किए गए थे और उस डॉक्यूमेंट में बहुत सारे जो यूएस गवर्नमेंट या, या खास करके उनके जो यूएस मिलिट्री हैं, किस तरीके से वो अफगानिस्तान में इन्वेड किए थे, किस तरीके से वो वहां पे प्लान बनाए थे और उस पूरे इन्वेजन में किस तरीके से बेकसूर लोगों की जान गई थी, या इससे संबंधित बहुत सारे क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट हैं जिसको कि विकीलीक्स 2016 में पब्लिश करता है। तो कहीं ना कहीं जब विकीलीक्स के द्वारा ये खुलासा किया गया था तो उस वक्त ये बढ़ चढ़कर कहा गया था कि इस पूरे डेटा एक्सेस के पीछे रशिया का हाथ है। तो कहने का मतलब है कि अगर रशिया दूसरे देशों का अगर डेटा को एक्सेस करता है तो कहीं ना कहीं दुनिया के सभी देश जिनके पास क्षमता है वो अपने वो अलग-अलग देशों का डेटा को यूज करते हैं और उसको एक्सेस करते हैं। सो अगर आप इसको बहुत ही इन शॉर्ट समझना चाहें तो कोई भी यहाँ पे अच्छा नहीं है, डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितना कैपेसिटी है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.